दोस्तों, अगर आप एक Android user like the me, जो कि काफ़ी टाइम से जो Android का डिवाइस जो है यूज कर रहे हैं, बट अचानक से जो आपका मन बनता है iPhone पर स्विच करने का, लाइक the मी, मैंने अभी हाल ही में जो है iPhone पर स्विच किया है। तो यहाँ पर जो मुझे कौन सी प्रॉब्लम जो है, यानी कि जो मैं पर्सनली जो मैंने फेस किया है, वो मैं यहाँ पर आपके साथ जो है शेयर करना चाहूँगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं बता दूं कि as comparison to Android, iOS में आपको किसी भी तरह की जो कस्टमाइजेशन नहीं मिलती। आप जो है टाइम के साथ में भी जो एक ही चीज़ देख के जो है बोर हो जाए, आप जो इंटरनेट से कुछ डाउनलोड भी नहीं कर पाए। बट यहाँ पर जो iOS का जो है सबसे मेन जो यानी कि एप्पल डिवाइस का जो है मेन बेनिफिट है वो है प्राइवेसी और सिक्योरिटी, सिर्फ यही चीज़ है। इसके अलावा अपार्ट फ्रॉम this जो है बाकी हर एक चीज़ में जो Android ही आपको जो है काफ़ी अच्छा लगेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है जितनी भी Android पर ऐप्स हैं वो सारी ऐप जो है आपको iOS पर भी जो है देखने को मिल जाएगी, क्योंकि iOS भी जो है काफ़ी बड़ा और अच्छा स्टोर है एप्पल का। अगर आप अपने iPhone से कोई भी डेटा जो है अपने कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना चाहते हो या कंप्यूटर से जो iPhone में ट्रांसफ़र करना चाहते हो, तो आपको जो एक iTunes की ज़रूरत पड़ेगी। यानी कि सबसे पहले आपको जो अपने विंडोज़ कंप्यूटर में जो है iTunes को डाउनलोड करना पड़ेगा। मैक है तो उसमें भी ज़रूरत पड़ेगी, बट मे भी उसमें बिल्ट ही नहीं आता होगा। तो यहाँ पर जो आप iTunes के थ्रू जो है ट्रांसफ़र करते हैं, तो पहले वो जो भी फाइल्स होगी, फोटोज़ होगी, वीडियो होंगी, वो जो है आपके फाइल्स वाले सेक्शन में जो है सेव हो जाएगी। बट उसके बाद जो आप, आप चाहे तो उसे जो अपने फोटोज़ वाले सेक्शन में जो है जाकर जो है सेव कर सकते हो, अगर आप करना चाहो तो कुछ इस तरह से, जैसे कि मैंने यहाँ पर दिखाया आपको। गूगल पर जो भी आपका डेटा सेव है, जैसे कि गूगल कीप में, गूगल पर जो भी आपकी एक्टिविटीज़ है, आपके जीमेल पे नंबर है, जो भी है, आप जीमेल डाउनलोड करोगे, लॉगिन करोगे, आपके जो कॉन्टैक्ट हैं, जो भी मैसेजेस हैं, और अपार्ट फ्रॉम these जैसे कि आपके गूगल कीप पर जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह जो भी सेव है, वो ऑटोमेटिकली जो है डिवाइस जो है यानी कि एप्पल जो है पिक कर लेगा। कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट जो काफ़ी मायने रखता है। बट देखिए दोस्तों, आप Android से iOS पर स्विच कर रहे स्विच कर रहे हैं तो ऑब्वियसली आपके जो जीमेल में आपके कॉन्टैक्ट सेव ही होंगे। तो जैसे ही आप जो अपनी जीमेल की आईडी जो है iPhone में डालेंगे तो आपके कॉन्टैक्ट ऑटोमेटिकली सारे जो है सिंक कर लेगा। तो यहाँ पर जो मुझे प्रॉब्लम कहाँ पर आई, तो मुझे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आई वो आई है व्हाट्सएप का डेटा ट्रांसफर करने, व्हाट्सएप का डेटा ट्रांसफर करने में। क्योंकि दोस्तों देखिए, Android में जो व्हाट्सएप का डेटा जो है वो गूगल ड्राइव पर सेव होता है और एप्पल में जो है व्हाट्सएप का डेटा जो वो iCloud पर सेव होता है। तो दोस्तों अगर आपको जो है डेटा ट्रांसफर करना है, जो भी आपने व्हाट्सएप की चैट की है या कुछ भी किया उसे आप ट्रांसफर करना चाहते हैं, तो आपको जो एक ऐप की जरूरत पड़ेगी। यानी कि जो इंटरनेट पर बहुत से ऐसे ऐप आपको मिल जाएंगे जो कि स्विच करवाते हैं आपको जो है Android से iOS पर, iOS से Android पर। बट अनफॉर्चुनेटली विद सारे जो जितने भी ऐप हैं वो पेड है। तो दोस्तों आपको जो उन ऐप को परचेज करना पड़ेगा, तभी जो आप जो डेटा जो है अपने चैट और प्रीवियस चैट को जो है ट्रांसफर कर सकते हो।
तो यही जो मैंने एक प्रॉब्लम फेस की है। अपार्ट फ्रॉम दिस, जैसे कि और भी दूसरी चीज़ें थी मुझे खास फेस नहीं हुई, क्योंकि सारे ऐप मेरे ऐसे के ऐसे आ गए। गूगल की जो भी चीज़ें थी, एक्टिविटीज़ थी, जो भी मैंने लॉगिन किए थे, जो भी मेरे पासवर्ड थे, जो भी मेरे हिस्ट्री वगैरह जो भी थे, वो सब जो है ऑटोमेटिकली गूगल क्रोम में आ गया था। अभी जो है मूव टू आईओएस नाम का एक ऐप जो आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। अगर आप जो डायरेक्टली पूरा का पूरा कंप्लीटली Android का डेटा जो है आईओएस पर डालना चाहो तो आप इस ऐप का जो है यूज कर सकते हो। बट अपार्ट फ्रॉम these मेरे डिवाइस में ऐसा कोई डेटा नहीं था कि मुझे ज़्यादा ट्रांसफ़र करने की जरूरत पड़े। मैंने ऐप्स को डाउनलोड किया तो मेरा डेटा जो ऑनलाइन ही सेव था गूगल पर, तो वो ऑटोमेटिकली पिक हो गया। तो मैंने जैसे कि अभी आपको कहा कि मुझे प्रॉब्लम आई थी सिर्फ जो व्हाट्सएप पर। तो दोस्तों पर्सनली मुझे सिर्फ जो यही प्रॉब्लम फेस हुई। आपको अगर किसी तरह की कोई अलग से प्रॉब्लम फेस होती है तो प्लीज़ एक बार जो नीचे कमेंट जरूर करें, बिकॉज मैं भी जो है जानना चाहता हूँ कि इसके अलावा और क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।